नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का टारगेट Civil Services में। चलिए फ्रेंड, आज हम बात करेंगे gs का भैया सेट नंबर है 36, ठीक है। इससे पहले क्या है, हम लोग 35 सेट कर चुके हैं, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी फ्रेंड। ओके, तो आइए चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अभी किएगा वाक्य वीडियो है। ओके फ्रेंड, चलिए फ्रेंड, पहला क्वेश्चन है नयनार कौन थे, ठीक है। वैष्णव संप्रदाय, शैव संप्रदाय, शाक्त, सूर्योपासक, ठीक है। अब यहाँ पे बताना नयनार कौन थे, यानी किस धर्म से संबंधित थे फ्रेंड। ओके, देखिए अब यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी, यानी शैव धर्म से। तो कुछ इस टाइप के क्वेश्चन आपके पीसीएस एग्जाम में भी पूछे जाएंगे, इसलिए हम आपके लिए अलग से ये वीडियो लेकर आए हैं फ्रेंड। ओके, आप नोट भी करते चलिएगा, ध्यान दीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, सप्तपर्णी गुफा कहाँ स्थित है? सांची, नालंदा, राजगृह, पावापुरी। देखिए आपके सामने चार ऑप्शन है, ठीक है, इसमें से एक राइट ऑप्शन है, आपको सोचना, ठीक है। तो आप मान के चलिए आपके पास 30 सेकेंड का टाइम होता है एग्जाम के दौरान। सो यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी, ठीक है, राजगृह से संबंधित, यानी सप्तपर्णी गुफा कहाँ पे स्थित है, वो आपके राजगृह में। एक बार नोट हो गई फ्रेंड, डाउट क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोपथ ब्राह्मण किससे संबंधित है? यजुर्वेद से, सामवेद से, अथर्ववेद से, ऋग्वेद से। देखिए यहाँ पे गोपथ ब्राह्मण की बात हो रही है फ्रेंड, चार ऑप्शन है आपके सामने फ्रेंड। सो यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी, यानी अथर्ववेद से। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, वल्लभी विश्वविद्यालय किस राज्य में स्थित था? बिहार, उत्तर प्रदेश, बंगाल, गुजरात। देखिए राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी, यानी गुजरात में, ठीक है। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये सारे वही क्वेश्चन है जो पीसीएस एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। ओके, चलिए सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, दौर समुद्र किस राजवंश की राजधानी थी? गंग, काकतीय, होयसल, कदम। सो यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी, यानी होयसल की। दौर समुद्र किसकी राजधानी थी? क्लियर फ्रेंड, होयसल की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हीनयान अवस्था का सबसे विकसित शैलकृत चैत्यगृह स्थित है? पीतलखोरा, जुन्नार, काले, बेलशा। देखिए फ्रेंड, यहाँ पे शैलकृत चैत्यगृह की बात हो रही है, ओके, हीनयान अवस्था में। सो यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी, यानी काले में। Okay friend, clear question. So next question है, महाभारत मूलतः किस रूप में जानी जाती थी? बृहत्कथा, ब्राह्मण, बृहत संहिता, जैन संहिता।
चलिए फ्रेंड, इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में दीजिए फटाफट, ठीक है। अगर आपको एस डी एम की पोस्ट लेनी है तो इस टाइप के भी क्वेश्चन आपको आने चाहिए, यानी आपके मात्र तीन सेकंड में ये क्वेश्चन क्लियर होगा, ठीक है। तो देखते हैं सबसे पहले कमेंट किसका आता है। महाभारत मूलतः किस रूप में जानी जाती थी? बृहत्कथा, ब्राह्मण, बृहत संहिता या फिर जैन संहिता। चलिए अपना आंसर दीजिए कमेंट बॉक्स में, और आप ये भी बताइएगा आप किस स्टेट से हैं, ओके फ्रेंड, और कितने लोग आपके समीक्षा अधिकारी की तैयारी कर रहे हैं। चलिए सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से किसको शाहजहां ने शाह बुलंद की पदवी दी थी? दारा शिकोह, शुजा, औरंगजेब, मुराद। देखिए यहाँ पे शाह बुलंद यानी option A is the right option, Dara Shikoh सबसे ज्यादा शिक्षित और सबसे ज्यादा विद्वान था। Okay friend, clear question. So next question है, गदर पार्टी का मुख्यालय निम्नलिखित में से कहाँ था? Option A San Francisco, New York, Madras, Calcutta. So friend यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन ए यानी सैन फ्रांसिस्को में। Okay friend, so next question है, इनमें से कौन उग्र राष्ट्रवाद के उल्लेखनीय नेताओं में से नहीं थे? गोपाल कृष्ण गोखले, बिपिन चंद्र पाल, लोकमान्य तिलक, लाजपत राय। देखिए यहाँ पे उग्र राष्ट्रवाद की बात हो रही है तो ये ध्यान में रहना चाहिए। Okay, so right option option है यानी Gopal Krishna Gokhale. Okay friend, so next question है, क्षेत्रफल के हिसाब से विश्व का दूसरा सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? एशिया, दक्षिण अमेरिका, उत्तरी अमेरिका, अफ्रीका। सो यहाँ पे राइट ऑप्शन है ऑप्शन डी, ठीक है, अफ्रीका is right option. Clear. चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, बेतवा नदी निम्नलिखित में से किस नदी से मिलती है? गंगा, यमुना, ब्रह्मपुत्र, सोन। सो यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी यानी यमुना नदी से, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, भारत में सबसे अधिक उपजाऊ मिट्टी कौन सी है? लाल, काली, जलोढ़, चूनेदार। सो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी यानी काली मिट्टी सबसे अधिक उपजाऊ है। Okay friend, so next question है, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य इलायची के पैदावार के लिए पहचान नहीं रखता? देखिए अब यहाँ पे नहीं शब्द लगा, ठीक है, केरल, कर्नाटक, तमिलनाडु, उड़ीसा। देखिए सोचिए यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी उड़ीसा, ठीक है, ये इलायची के लिए पहचान नहीं रखता। क्लियर यहाँ पे क्वेश्चन। चलिए अगला क्वेश्चन है, सारगासो समुद्र की विशेषता है अति ठंडा पानी, अति गर्म पानी, अत्यधिक लवणीय पानी, समुद्री वनस्पति।
देखिए चार ऑप्शन है, तो दिमाग पे बल दीजिए और यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी यानी समुद्री वनस्पति से राइट ऑप्शन, ठीक है, सारगासो से संबंधित। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश के किस जिले में साक्षरता दर उच्चतम थी? सो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन ए यानी गाजियाबाद से राइट ऑप्शन, ठीक है। लेकिन आपको किसी किसी में ये भी मिलेगा गौतम बुद्ध पहले पे है और दूसरे पे है कानपुर, ठीक है। चलिए सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा नगर सुपीरियर झील पर स्थित है? सो यहाँ पे राइट ऑप्शन है ऑप्शन सी डेट्राइट से राइट ऑप्शन, ठीक है। सुपीरियर झील का नाम सुना होगा आपने, ओके फ्रेंड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के संविधान के निर्माताओं ने मौलिक अधिकारों की अवधारणा को लिया था यूएसए के संविधान से, आयरलैंड के संविधान से, कनाडा के संविधान से, सोवियत संघ से। देखिए यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन है यानी यूएसए के संविधान से मौलिक अधिकार यानी fundamental rights. Okay friend, so next question है, भारत के प्रभावित साक्षरता दर की गणना की जाती है कुल जनसंख्या में, बच्चों की जनसंख्या में, वयस्कों में, सात वर्ष के ऊपर जनसंख्या में। तो देखिए फ्रेंड इसका राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी यानी सात वर्ष के ऊपर जनसंख्या में। ये ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। ओके मैं फ्रेंड, चलिए सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की कुल जनसंख्या में नागरीय जनसंख्या का प्रतिशत है इकतीस दशमलव आठ, तीस दशमलव आठ, बत्तीस दशमलव दो, इकतीस दशमलव दो। देखिए यहाँ पे जनसंख्या का प्रतिशत है वो भी नागरीय पूछ रहा है, ठीक है। सो यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी, ठीक है, clear question. So next question है, लाल स्याही किससे बनाई जाती है? Phenol, aniline, Congo red, eosin. So यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा option D, eosin is right option, ठीक है। लाल स्याही के बारे में बात हो रही है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा जैव निम्नीकरण है? प्लास्टिक, पॉलीथीन, पारा, रबर। सो यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा option D, rubber is right option, ठीक है, जैव निम्नीकरण। ओके, क्लियर क्वेश्चन। चलिए अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से यौगिक के किस समूह को सहायक आहार कारक कहा जाता है? वसा, हार्मोन, प्रोटीन, विटामिन्स। देखिए यहाँ पे बात हो रही है सहायक आहार की, ओके, तो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी यानी विटामिन से राइट ऑप्शन। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन है, मानव के बाल और नाखून में कौन सी प्रोटीन होती है? Oxytocin, keratin, vasopressin, trypsin.
चलिए यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा option D, sorry option B, keratin is the right option. ठीक है, नाखून और बाल में प्रोटीन की बात हो रही है किसके? मनुष्य के। ओके, अगला प्रश्न है, प्रतिशत के आधार पर वायुमंडल में सबसे अधिक पाई जाने वाली गैस कौन सी है? तो यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन ए यानी nitrogen is the right option. Okay friend, so next question है, मृदा क्षरण को रोका जा सकता है सघन वर्षा, वनों के विनाश से, वन रोपण से, अतिचारण से। देखिए यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी यानी वनोरोपण से मृदा क्षरण को हम रोक सकते हैं। ठीक है, और रोकने की कोशिश भी कीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश कृषि अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? मेरठ, बुलंदशहर, लखनऊ, गोरखपुर। तो भैया यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी यानी लखनऊ में। ओके, चलिए अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश में आलू अनुसंधान संस्थान केंद्र किस जिला में स्थित है? फर्रुखाबाद, मेरठ, कानपुर, इलाहाबाद। देखिए यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी यानी Meerut is right option. Okay, so next question है, टायलर पुरस्कार किस क्षेत्र में प्रदान किया जाता है? नाटक, महिलाओं का अधिकार, बच्चों का अधिकार, पर्यावरण सुरक्षा। राइट ऑप्शन है ऑप्शन डी यानी पर्यावरण सुरक्षा से संबंधित है कौन सा टायलर पुरस्कार। ओके, अगला प्रश्न है, केंद्रीय औषधि अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? चित्रकूट, सहारनपुर, कानपुर, लखनऊ। देखिए फ्रेंड यहाँ चार ऑप्शन है, इसका राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी। ठीक है, Lucknow is the right option friend. Okay, so friend ये video रही, video को लाइक करो ज़्यादा से ज़्यादा और शेयर करो अपने दोस्तों के साथ। ओके बात फ्रेंड, सो फ्रेंड अगर आपको uppcs exam clear करना है तो आप कंटिन्यू बने रहिए हमारे साथ। मिलते हैं नेक्स्ट video के साथ। Okay, thanks, best of luck, thank you, धन्यवाद।